मेरे यूट्यूब परिवार पर आपका स्वागत है। आइए आज जानेंगे पारिस्थितिक तंत्र के बारे में। पारिस्थितिक तंत्र के क्या प्रकार हैं, क्या संरचना है, क्या स्ट्रक्चर होता है, उसके बारे में समझेंगे। पारिस्थितिक तंत्र जिसे Ecosystem कहते हैं, पारिस्थितिक तंत्र पादप एवं जंतु तथा निर्जीव परिस्थितियों दोनों से मिलकर बना होता है, इसे ही पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। सर्वप्रथम 1935 में एजी टेंसले ने पारिस्थितिक तंत्र की परिभाषा दी थी। उन्होंने कहा था, वातावरण में उपस्थित सभी जीवित एवं निर्जीव यानी living and non living factor के एकत्रीकरण को पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र के कितने प्रकार हैं या टाइप ऑफ Ecosystem, उसको देखेंगे। सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र को निम्न भागों में बांटा गया है। प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र, जिसे हम नेचुरल Ecosystem कहते हैं। नेचुरल Ecosystem में प्राकृतिक अवस्था में निर्मित होता है, इसमें मनुष्य का हस्तक्षेप नहीं होता है। यह निम्न प्रकार से विभक्त होता है। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, टेरेस्ट्रियल Ecosystem, इसमें घास का मैदान, वन का मरुस्थल पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं। जलीय पारिस्थितिक तंत्र में एक्वेटिक Ecosystem, इसमें दो प्रकार का पारिस्थितिक तंत्र पाया जाता है, ताज़ा जल पारिस्थितिक तंत्र और खारा जल पारिस्थितिक तंत्र। फ्रेश वाटर Ecosystem में बहते हुए जल, स्थिर नदी, तालाब, गड्ढे व झील में स्थिर पानी। खारा जल पारिस्थितिक तंत्र में समुद्र और महासमुद्र में स्थित पारिस्थितिक तंत्र। कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र नाम से ही सिद्ध हो रहा है, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र मानव द्वारा निर्मित पारिस्थितिक तंत्र को कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र कहते हैं। इसमें चावल की खेती, आलू की खेती या मानव द्वारा उगाए गए किसी भी प्रकार के अनाज की खेती कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र कहलाती है। अब हम समझेंगे structure of ecosystem. Structure of ecosystem आवास के आधार पर विश्व पारिस्थितिक तंत्र में को कितने भागों में बांटा गया है या उसका क्या स्ट्रक्चर है, उसको समझेंगे। बायोटिक कंपोनेंट्स ऑफ Ecosystem. सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र को बांटने के लिए दो मुख्य घटक आवश्यक हैं, वो जैविक घटक और अजैविक घटक। अजैविक घटक में वातावरणीय दशाएं भी इम्पोर्टेंट होती हैं। सर्वप्रथम बायोटिक कंपोनेंट्स ऑफ Ecosystem, जैविक पारिस्थितिक तंत्र में जैविक घटक दो प्रकार के पाए जाते हैं, ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक। ऑटोट्रॉपिक का मतलब होता है स्वयं पोषित घटक। स्वयं पोषित घटक ये ऐसे घटक हैं जो स्वयं भोजन का निर्माण करते हैं, अर्थात अकार्बनिक भोज्य पदार्थों द्वारा पानी तथा CO2 की उपस्थिति में क्लोरोफिल तथा सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है और उससे भोज्य पदार्थों का निर्माण होता है, जिसमें ऊर्जा संचित रहती है और इस ऊर्जा के माध्यम से जीवों को भोजन उपलब्ध होता है जो उत्पादक का कार्य करते हैं। ये जो है स्वयं पोषित घटक कहलाते हैं। स्वयं पोषित घटक में जलीय पारिस्थितिक तंत्र आता है और वन का पारिस्थितिक तंत्र आता है। स्वयं पोषित घटक में अगर आप पूछा जाता है कई बार क्वेश्चन परीक्षाओं में कि जलीय पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक की भूमिका कौन निर्वहन करता है, तो जलीय पारिस्थितिक तंत्र में जलीय पौधे और साकी शैवाल क्या करते हैं, उत्पादक की भूमिका का निर्वहन करते हैं। वन पारिस्थितिक तंत्र में पेड़ पौधे और शाकीय पौधे यानी झाड़ियाँ, ये जो है तो वन के पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादक की भूमिका का निर्वहन करते हैं। अब हम देखेंगे हेट्रोट्रॉपिक कंपोनेंट्स। हेट्रोट्रॉपिक कंपोनेंट्स क्या कहलाता है? ये परिपोषित घटक कहलाता है। इसमें उत्पादक द्वारा भोजन को ग्रहण या दूसरे जीवों द्वारा उत्पादक से या दूसरे जीवों से भोजन को ग्रहण करना परिपोषित उपभोक्ता कहलाता है या परिपोषित घटक कहलाता है। परिपोषित घटक में सबसे पहला क्या आता है, इसमें दो टाइप होते हैं, इसमें उपभोक्ता और अपघटनकर्ता। अपघटनकर्ता वे जीव होते हैं जो जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल यौगिक में अपघटित कर देते हैं। सर्वप्रथम आप समझेंगे कंज्यूमर क्या है। कंज्यूमर तीन प्रकार के पाए जाते हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा, उत्पादक के द्वारा भोजन ग्रहण करना उपभोक्ता कहलाता है। जो उत्पादक से भोजन ग्रहण करते हैं वो उपभोक्ता कहलाते हैं। उपभोक्ता को निम्न श्रेणियों में या निम्न प्रकार से बांटा गया है। Consumer of the first order, वे उपभोक्ता जो कंज्यूमर जो उप उत्पादक से सीधे भोजन ग्रहण करते हैं वे प्राथमिक उपभोक्ता या consumer of the first order कहलाते हैं। ये शाकाहारी जीव होते हैं। इनमें कीट, चूहे, बकरी, आप हमेशा याद रखें प्राथमिक उपभोक्ता कीट, बकरी और चूहा, और प्राथमिक उपभोक्ता में मनुष्य भी आता है क्योंकि मनुष्य भी सीधे उत्पादक से भोजन ग्रहण करता है। आप कभी भी ना भूलें, प्राथमिक उपभोक्ता मनुष्य कहलाता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि प्राथमिक उपभोक्ता मनुष्य है या नहीं, तो लोग लगा देते नहीं, जो कि जनरली गलत है। मनुष्य प्राथमिक उपभोक्ता की श्रेणी में आता है। Secondary consumer of the second order या कहें द्वितीयक उपभोक्ता। द्वितीयक उपभोक्ता ये मांसाहारी होते हैं जो प्राथमिक उपभोक्ता से भोजन ग्रहण करते हैं या प्राथमिक उपभोक्ता का शिकार करके भोजन ग्रहण करते हैं। इसमें हम आपको बताना चाहेंगे, इसमें भेड़, बकरी, भेड़ सॉरी भेड़, बिल्ली और मेढक या भेड़िया, ये सारे लोग क्या आते हैं, ये द्वितीय उपभोक्ता कहलाते हैं। Consumer of the third order, तृतीयक उपभोक्ता, ये स्वयं मांसाहारी होते हैं जो द्वितीयक उपभोक्ता से भोजन ग्रहण करते हैं और इन्हें कोई अन्य जीव भोजन के रूप में ग्रहण नहीं करता।
ये उच्चतम उपभोक्ता कहलाते हैं, जैसे शेर, अजगर, सर्प इत्यादि जो है तो टॉप कंज्यूमर कहलाते हैं या उच्चतम उपभोक्ता कहे जाते हैं। अब डीकम्पोजर, डीकम्पोजर वे उपभोक्ता हैं जो सर कार्बनिक यौगिक, जो जटिल कार्बनिक यौगिक हैं उन्हें सरल कार्बनिक यौगिक में तोड़ते हैं, वो डिकम्पोजर कहलाते हैं या अपघटनकर्ता कहलाते हैं। इसमें बैक्टीरिया, कवक और सूक्ष्म जीव आते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कार्य होता है कि ये वातावरण में सरल कार्बनिक यौगिकों को दोबारा वापस लौटाते हैं। अब हम समझेंगे अबायोटिक कंपोनेंट्स को। अबायोटिक कंपोनेंट्स यानी अजैविक, पारिस्थितिक तंत्र में अजैविक घटक की भूमिका। ओडम ने उन्नीस सौ उनसठ में, ओडम वैज्ञानिक ने, आपको मैं बताना चाहूँगा, ओडम वैज्ञानिक 1959 में पारिस्थितिक अजैविक पारिस्थितिक तंत्र के घटक को बांटा था, जिन्होंने निम्न श्रेणियों में विभक्त किया था। उन्होंने बताया था क्लाइमेट, क्लाइमेट का मतलब होता है जलवायु। जलवायु में पानी, ताप, प्रकाश, आर्द्रता की भूमिका होती है। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस मतलब अकार्बनिक पदार्थों की भूमिका। इसमें महापोषक तत्व माइक्रोन्यूट्रिएंट्स आते हैं, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, iron, sulphur इत्यादि तत्व महापोषक तत्व कहलाते हैं। कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है जलीय पारिस्थितिक तंत्र में महापोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं या कौन से नहीं हैं, तो आप याद रखें carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, iron, sulphur इत्यादि तत्व महापोषक तत्व होते हैं। इनके सिवा जो भी तत्व आते हैं वो सारे तत्व महापोषक की भूमिका में नहीं होते। सूक्ष्म पोषक तत्व या micronutrients, zinc, manganese, copper, molybdenum और बोरान, ये तत्व सूक्ष्म पोषक तत्व कहलाते हैं। गैसेस, जलीय पारिस्थितिक तंत्र में hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon dioxide, ammonia गैसें जलीय पारिस्थितिक तंत्र में अजैविक घटक की भूमिका निर्वहन करती हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, ऑर्गेनिक यानी कार्बनिक पदार्थ, ये पदार्थ जैविक घटक और अजैविक घटक के बीच संबंध स्थापित करने में सहायता करते हैं। ये तत्व या ये पदार्थ प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और लिमिट लिपिड्स होते हैं जो अजैविक और जैविक घटकों के बीच में संबंध स्थापित करके पूरे जलीय पारिस्थितिक तंत्र को एक साइकिल चक्र के रूप में निर्वहन करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। हमारा अगला टॉपिक या अगला वीडियो तालाब पारिस्थितिक तंत्र के बारे में होगा और झील पारिस्थितिक तंत्र। हमारे यूट्यूब चैनल में बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और दोस्तों को भी शेयर करें। धन्यवाद।